हेलो गाइस, नमस्कार। Cricket with Sachin Bora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों, लड़ाई लड़ने से पहले आप लोगों के पास इक्विपमेंट होना ज़रूरी है, हथियार का, तगड़े हथियार का होना। तो इसीलिए आज मैं पूरे इक्विपमेंट जो जो भी आपका क्रिकेट सीखने के दौरान लगेगा, चाहे आप बॉलर हो चाहे आप बैट्समैन हो, दोनों के लिए जो भी इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी वो सब के बारे में आपको बताऊंगा। एज के मुताबिक आपको बैट की ज़रूरत पड़ेगी। अलग-अलग एज में, जैसे आप चार से पाँच साल का एज है तो एक साइज़ का बैट, पाँच से सात के लिए दो साइज़ का, फिर अलग-अलग साइज़ में बैट। गूगल में सर्च भी मारोगे तो गूगल में सर्च करके आपको पूरा मिल जाएगा कौन सी एज में कितनी हाइट में आपको बैट का साइज़ लेना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा बैट होगा आपके हाथ में उतना पावर होगा नहीं, आप उठा नहीं पाओगे, तो इसलिए दिक्कत आएगी आप लोगों को। तो सबसे पहले तो बैट ही आता है जो सबसे इम्पोर्टेंट है, बॉलर के लिए बॉल आती है। उसके बाद wicket लेना ज़रूरी है। अगर आप wicket लेने के लिए पैसे नहीं है तो आप नॉर्मल लकड़ी का भी बना के आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद उसी साइज़ के हिसाब से आपको पैड होने ज़रूरी हैं। जो ये पैड का साइज़ है, अलग-अलग साइज़ होता है इसका भी, उसके अकॉर्डिंग अपने हाइट के, वो भी सारा आपको गूगल में सर्च करके मिल जाएगा कि कितनी एज में कौन सा साइज़ आपको लगता है। उसके बाद ये आता है थाई पैड। ये दोनों साइड के लिए होता है, लेफ्ट साइड में बड़ा होता है, राइट साइड में थोड़ा सा छोटा होता है। इसको लगाने का तरीका भी आप सीख सकते हैं। उसके बाद ग्लव्स आते हैं, ये ग्लव्स भी साइज़ के मुताबिक आते हैं। उसके बाद एल्बो गार्ड। एल्बो गार्ड आप छोटे हैं सीख रहे हैं तो दोनों हाथों में लगाइए। अक्सर लेफ्ट हैंड में लगाया जाता है जो राइट हैंडर बैट्समैन होता है, और राइट लेफ्ट हैंड बैट्समैन का राइट में लगा, बट आप दोनों में लगाएं क्योंकि कभी-कभी बॉल यहाँ भी निकल जाती है। कई बार सचिन के भी बहुत बार लगी है हाथ में, इसलिए मैं दोनों लगवाता हूँ इसको। उसके बाद आता है चेस्ट गार्ड। चेस्ट गार्ड बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब आप आगे चल के भी सीखेंगे तो चेस्ट गार्ड लगाना ज़रूरी है। पुल शॉट मारेंगे, पुल शॉट में बॉल मिस हो गया तो चेस्ट सीधे बॉल चेस्ट में आती है, तो चेस्ट गार्ड लगाना एक पूरे बॉडी के लिए भी आता है, एक हाफ भी आता है, उसे इसी साइड को ज़्यादा आता है बॉल तो इस साइड नहीं भी, फिर भी कभी कभार ये भी छूटता तो यहाँ भी लगता है, एक पूरा भी आता है इसके लिए, वो भी आप मंगा सकते हैं। उसके बाद आता है हेलमेट। ये हेलमेट आप अपने साइज़ का लीजिए। हेलमेट स्टार्टिंग से, चाहे आप पहले दिन सीख रहे हैं, शेडो ड्रिल कर रहे हैं, आपने पूरा equipment पहनना है क्योंकि इसमें आपने हैबिट बनानी है। अगर आपकी हैबिट नहीं बनेगी, आप अभी आप सोच रहे हैं कि मैं फास्ट बॉल नहीं खेल रहा हूँ, हेलमेट नहीं पहनता हूँ, पैड नहीं पहनता हूँ, ऐसा नहीं है। आपने हैबिट में शामिल करना है, अदरवाइज़ आपको अजीब लगेगा। और स्टार्टिंग में आपको बहुत दिन तक, एक महीने तक अजीब जैसा लगेगा, आपको मन करेगा नहीं मैं बिना equipment के खेलूँ ऐसे, तो आपने खेलना है, पूरे equipment के साथ खेलना है ताकि आपको हैबिट में शामिल है। एक बार हैबिट में शामिल हो गया आपको बिल्कुल आदत बन जाएगी इसकी। उसके बाद बॉल का भी बहुत ज़्यादा रोल है। बॉल देखिए, एक वाइट बॉल लेनी है, एक रेड बॉल लेनी है, ये अलग-अलग क्यों लेनी है वो भी बताऊंगा। उसके बाद हॉकी बॉल एक जो ज़्यादा उछलती है, एक कम उछलती है, ये वाली बहुत कम उछलती है जो येलो वाली, इसमें दो तीन प्रकार की आती है, इसमें भी आती है ज़्यादा उछलने में, पीले कलर की आती है और पिंक कलर की भी आती है, सारी लेनी है, क्योंकि पिंक कलर और वाइट कलर और येलो कलर आपका रात में काम आ जाएगा। और दिन में अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो दिन में लाल, क्योंकि रात को ये रेड बॉल दिखाई नहीं देती उसके बाद, तो इसलिए ज़रूरी है। उसके बाद टेनिस की बॉल, टेनिस की बॉल भी बहुत ज़रूरी है। एक लाइट वेट की टेनिस की बॉल और एक भारी वेट की, दोनों लेनी है आपने। अब इन सब का रीज़न मैं बताऊंगा, क्योंकि देखो भारी बॉल बहुत ज़्यादा उछलती है, उछलती है तो आपके यहाँ तक जाएगी, तो इससे क्या आपने जब ड्राइव मारते ड्राइव में कंट्रोल करने के काम आएगा। leather ball से इससे कंट्रोल हो जाता है ड्राइव, ये बहुत उछलती तो आपको कंट्रोल करने में हेल्प करेगा, वो आगे चल के धीरे धीरे बताएंगे किस टाइप से। और ये उसके लिए, और ये भारी बॉल से आप पुल शॉट खेलेंगे तो आपको चोट लग सकती है, और ये हल्की बॉल लाइट वेट की बॉल है, इससे आपकी चोट नहीं लगेगी, टिप्पा खा के तेज़ भी आएगी तो उतनी चोट नहीं लगेगी। तो पुल शॉट सीखते समय ये लाइट वेट बॉल यूज़ करनी है स्टार्टिंग में, जब तक आपकी हैबिट नहीं हो जाती, अच्छे से बैट बॉल कनेक्ट नहीं हो जाता, उसके लिए बहुत ज़रूरी है ये। जब एक बार इससे अच्छे से कनेक्ट होने लग जाएगा, उसके बाद आप धीरे धीरे भारी बॉल से खेलना शुरू करेंगे। और ये जो कम उछलती है ये बॉल बता रहा हूँ, इस इसमें क्या होता है, जब हम स्वीप शॉट सीखते हैं, स्वीप शॉट सीखते समय क्या होता है, ये वाली बॉलें बहुत उछलती है, तो स्वीप शॉट में क्या आपके मुंह में आ सकती है बॉल, हेलमेट पहना होगा फिर भी मुंह में आती है बॉल, क्यों डर बैठ जाती है मन में। ये ज़्यादा उछलती नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं उछलती, तो ये नॉर्मल स्वीप शॉट सीखने के लिए बहुत बढ़िया रहती है। उसके बाद ये ग्रिपर आता है। ये ग्रिप क्या है, थोड़ा हाथ को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आता है। बच्चों ने कितना करना है, कब करना है, वो भी चीज़ें बताऊंगा। ग्रिप ग्रिपर बड़े बच्चे कर सकते हैं रेगुलरली इससे, क्योंकि आपने ये अपने हाथ मजबूत करने हैं, इसमें हाथ का ग्रिप मजबूत बनाना, इसके लिए ग्रिपर बहुत ज़रूरी है। इसके बाद आता है कोन। कोन ड्रिल करने के लिए कोन ज़रूरी है, कोन नहीं भी है तो आप बोतल को काट के बोतल का भी बना सकते हैं, उसको भी बताऊंगा आगे चल के क्या करना है। उसके बाद आता है thera band. thera band बॉलर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बॉलर क्या बैट्समैन दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। इससे क्या क्या एक्सरसाइजें होती है वो आगे चल के बताया जाएगा आपको, जहाँ जहाँ पे आपको इस चीज़ की ज़रूरत होगी। thera band का भी बहुत बड़ा यूज है। उसके बाद wicket आपने लेनी है। उसके बाद एक हैंगिंग बॉल लेनी है। हैंगिंग बॉल क्या होता है, बॉल के ऊपर नीचे से बीचों बीच छेद करके रस्सी से लटकाने के लिए होता है हैंगिंग बॉल। अभी मेरा टूट चुका है हैंगिंग बॉल। हम लोग क्या कर रहे हैं, हैंगिंग बॉल आपके पास नहीं भी है, बहुत ज़्यादा पैसा भी खर्चा नहीं करना है। उसके लिए क्या है, बॉल को एक सॉक्स के अंदर डाल के कहीं पे लटकाने की व्यवस्था बनानी है। हैंगिंग बॉल बहुत ज़रूरी है उसको घर पे प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है सेटअप। ये जो हमने भी बना रखा है, ये घर के पीछे साइड में बना रखा है, ये सेटअप बहुत ज़रूरी है। भले ही बहुत लंबा ना हो आपको बनाने के लिए, छोटी सी जगह भी, मात्र पाँच मीटर या दस मीटर की जगह भी आपको मिल गई, आपके छत में मिल गई, घर के कहीं भी कॉर्नर में कहीं भी मिल गई, वो होना ज़रूरी है। अगर ये आपके पास नहीं है तो फिर आपका प्रैक्टिस करना लगभग इम्पॉसिबल हो जाएगा, क्योंकि स्टार्ट जो आपको है ना, एक या दो साल आपने मात्र दस मीटर के एरिया में ही आपने प्रैक्टिस करनी है। वो दस मीटर बहुत है, उस दस मीटर से आपका गेम इतना ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा, आप खुद बोलोगे। क्यों ये अगर नहीं होगा तो आप प्रैक्टिस कहाँ पे करोगे। अकेडमी जाने वाले बच्चे अलग हैं, वो अकेडमी में उनको पूरा मिलता है, ग्राउंड मिलता है। आपके घर के एरिया में जगह नहीं बनती है, छत में कोशिश करिए, छत में भी नहीं बन रही है उसके बाद एक रूम के अंदर भी आप प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन रूम के अंदर उतना फैसिलिटी का टू सामान टूटने का डर रहता है। उसके बाद किसी भी हालत में आपने आपके नज़दीक में कहीं ना कहीं तो स्कूल में या छोटे से ग्राउंड कहीं ना कहीं मिल जाएगा जहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इस चीज़ की। तो ये चीज़ आपने अपने लिए रेडी करना पड़ेगा। अगर ये चीज़ आपका नहीं है तो उसके बाद आप प्रैक्टिस करने में आपको दिक्कत आएगी, फिर आप सीखेंगे कैसे? अकेडमी जाने वाले बच्चे अकेडमी सीख लेंगे, लेकिन जो घर में सीखने वाले हैं, जिसने घर में गेम इंप्रूव करना है, अकेडमी जाने वाले बच्चे भी जो घर में जो होमवर्क करेंगे वो कैसे करेंगे बिना इस सेटअप के बहुत मुश्किल है। ये नेट भी आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, मेरठ से भी बहुत सारी दुकानें वहाँ भी मिल जाएंगी। ये सारी चीज़ें आपको ऑनलाइन भी अवेलेबल मिल जाएंगी, लेकिन जो इक्विपमेंट है वो ऑनलाइन ना ख़रीदें। पैड है या ऐसी चीज़ें ऑनलाइन ना ख़रीदें, क्योंकि ऑनलाइन में बहुत सारे उतना अच्छा चीज़ नहीं आ पाता। आप ऑन खुद स्पोर्ट्स स्टोर में जाइए, वहाँ से ख़रीद के ला सकते हैं। दोस्तों इतनी चीज़ें मेन है, बाकी बहुत सारी चीज़ें और भी एक्सरसाइज करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो आगे चल के बताएंगे। अभी फ़िलहाल इतना भी अगर आपके पास चीज़ हो जाएगा तो आपको प्रैक्टिस करने के लिए हो जाएगा। अब जो बॉल मैंने बोली है, बॉल आपने ज़्यादा मात्रा में ख़रीदनी है, क्योंकि कम से कम 20 से 30 बॉल खरीदनी है। मेरे पास कम से कम 60 बॉल रखी है, 60 बॉल से मैं इसको प्रैक्टिस कराता हूँ, क्योंकि 5-10 बॉल करेंगे फिर बॉलर वहाँ से आएगा, फिर कलेक्ट करके ले जाएगा, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो इसीलिए क्या है, अगर 50 बॉल मेरे पास रखी है, अगर आपके पास 20-30 बॉल भी होगी तो आप एक बार 20 बॉल डालेंगे, फिर कलेक्ट करके लाएंगे, उससे आपका टाइम बचेगा। तो ये चीज़ें आप प्रोवाइड करिए अपने लिए। उसके बाद आप सीरीज़ स्टार्ट करेंगे कल से, चाहे कुछ भी कुछ ही बच्चे सीखे, इससे ज़्यादा मतलब नहीं है, लेकिन हमारा काम है कैसे भी एक क्वालिटी लेवल की ट्रेनिंग आपको देना, ताकि आप एकेडमी भी जाते हो या आगे चल के कहीं भी अपने गेम को एकदम स्ट्रॉन्ग बना सकें। दोस्तों आज के लिए इतना ही। कल से आप शुरू करेंगे सीरीज़। पहले दिन आप लोगों ने क्या क्या करना है और आगे चल के जो जो भी चीज़ें होंगी वो चीज़ मैं आप लोगों को बता दूंगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद।